हलो एब्रिवन मैं हूँ मेखा आज मैं आपके साथ कुछ ट्विंस प्रेगनेंसी में बेबी बॉय के सिम्टम्स सेर करने वाली हूँ तो सबसे पहला जो सिम्टम्स है वो है खाने को लेके ऐसा माना चाता है कि अगर आपको सुरुआत में बहुत जादा चटपटा और लास्ट में बहुत जादा मीठा पसंद आता है तो आपने बेबी बॉय कंसीब किया है और दूसरा जो symptom होता है वो होता है पेट के आकार को लेके ऐसा माना चाता है कि baby boy के time पे जो पेट होता है वो फ्रेंट पे रहता है बिलकुल गोल गोल रहता है एड़ तीसरा जो symptom होता है वो होता है body के color को लेके ऐसा माना जाता है कि baby boy के time पे आपकी जो skin का color होता है वो एक दम से dull हो जाता है एड़ इसके बाद में जो चौथा symptom होता है वो होता है जो पेट पर आपके line होती है अगर वो बिल्कुल CD होती है तो ऐसा माना जाता है कि आपको baby boy होने वाला है एड़ जो पाँचपा symptoms है वो होता है कि अगर आपको नीन बहुत कम आती है तो आपने baby boy कंसीब किया है और अगर आपके pregnancy में सर में दर्द रहता है तो भी ऐसा माना जाता है कि आपने baby boy कंसीब किया है और अगर आपके पेट में हलचल कम महसूस होती है तो भी ऐसा माना जाता है कि आपको baby boy होने वाला है और खास कर ये हलचल आपको left side में बहुत जादा होती है और ऐसा भी माना चाता है अगर pregnancy के time में आपकी जो निपल का color बहुत जाए dark हो जाता है तब भी ऐसा माना चाता है कि आपको baby boy होने वाला है और अगर आपका placenta anterior position में रहता है तो भी ऐसा माना चाता है कि आपको baby boy होने वाला है और अगर आपकी FHR 150 या फिर 150 से कम रहती है तो भी ऐसा माना जाता है कि आपको baby boy हो सकता है और अगर आपकी बाड़ी में पूरी pregnancy बिल्कुल भी extra fat नहीं आता है सिर्फ आपके पेट पर ही आता है वो भी ऐसा माना जाता है कि आपको baby boy होने बाला है और अगर आपके बाल pregnancy के दौरान बहुत ही जादा मजबूत और घने हो जाते हैं तो भी ये baby boy होने का संकेर हो सकता है तो ये कुछ symptoms हैं जो बहुत ही जादा famous है अगर मैं इनमें अपना experience यहर करूँ तो इसमें काफी हद तक जो symptoms से वो मेरी pregnancy पे बिल्कुल सही साबित हुए थे और मैंने कई लोगों में ये जो symptoms हैं baby boy के टाइप पे काफी जादा देखी हैं और मैं आपको एक बार क्लियर कर दूँ कि देखे हर किसी की body अलग-अलग होती है और किसी पर ये symptoms विल्कुल सही match होते हैं और किसी पर नहीं भी होते हैं इन symptoms को लेके कोई भी guarantee नहीं दी जा सकती हैं और आप मुझे comment करके जरूर बता सकती हैं कि आपके साथ कोई भी symptoms match किया या फिर नहीं और आपको इन symptoms को लेके बहुत जादा serious नहीं होना है हर किसी की body के according symptoms जो है change भी हो सकते हैं और अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज एक लाइप जरूर कर ताकि मेरे हर वीडियो का notification आप तक time से पहुचे so thank you friends मिलते हैं अगले वीडियो में